हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ चावल के आटे से एकदम नरम मुलायम रोटी। चावल के आटे की रोटी को आप इस तरह से बनाएँगी तो आपकी रोटी न कड़ी होगी, ना ही टूटेगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसे बनाना एकदम आसान है। चलिए तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस जलाकर इस पर पैन को रख देते हैं। इसी कटोरी से मैं एक कटोरी चावल का आटा लूँगी। तो एक कटोरी चावल के आटे में हमें डेढ़ कटोरी पानी डालना है। एक कटोरी पानी डाल दिया है मैंने, अब ये आधा कटोरी और डाल दें। आधी चमची नमक मिला लें और एक चम्मच तेल। थोड़ा मिक्स कर लें। पानी में हम उबाल आने का वेट करेंगे। फ्लेम को हाई कर लें। देखिए दोस्तों, पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। इस समय फ्लेम को लो कर लें। जिस कटोरी से पानी लिया था मैंने, उसी कटोरी से चावल का आटा लिया है। पानी में डालकर इसे मिक्स करें। देखिए इस तरह से जल्दी जल्दी मिक्स कर लें। जब लगे कि पानी सूखने पर है तो फ्लेम को ऑफ़ कर दें। थोड़ा और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसे कवर करके हम पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे। पंद्रह मिनट बाद इसे प्लेट में निकाल लें। इसे हमें बहुत अच्छे से मसल मसल कर गूँथना है। एक कटोरी में थोड़ा सा पीने का पानी ले लें। हल्का सा हाथ भिंगाएँ, इसके बाद इसे मसलें। ये अभी थोड़ा गर्म ही है। गर्म रहते हुए ही हमें इसे गूँथना है। इसी तरह से डो को एकदम चिकना कर लें। जितना बड़ा आप पराठे के लिए लोइयाँ लेती हैं, बस वैसे ही लेकर गोल बना लें। थोड़ा सा चावल का सूखा आटा ले लें। लोई को दोनों हाथों के बीच में रखकर अच्छे से गोल बना लें। अब सूखा आटा लगाकर इसे बेलें। चावल के आटे की रोटी के किनारे थोड़े से फटे फटे ही रहते हैं, इसकी टेंशन आप ना लें। इसे गोल बनाना है तो आप ढक्कन से इसे काट लें। रोटी के ऊपर ढक्कन रखें और हल्का सा दबाएँ। इसके बाद चारों तरफ़ के बचे हुए आटे को निकाल लें। देखिए, इसी तरह का ना हम चाहते हैं गोल गोल रोटी बने।
फ्लेम को अभी हाई ही रखें। थोड़ी देर इसे एक साइड से सिकने दें। आटे वाली रोटी से यह हल्का सा ज़्यादा टाइम लेगा। नीचे के साइड से जब यह हल्का सा पक जाए तो हाथों से थोड़ा थोड़ा घुमा लें। पलट लें इसे। देखिए कितने अच्छे से ये थोड़ा थोड़ा फूलने लगा है। जिस तरह से आप नॉर्मल रोटी बनाती हैं, बस वैसे ही इसे बनाना है। खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और तो और इसे रख कर भी खाइएगा तो कड़ी नहीं होगी, एकदम सॉफ्ट बनी रहेगी। देखिए कितनी अच्छी फूली फूली चावल की रोटी बनकर तैयार हुई है। इसी तरह से आप सभी रोटियों को बेल कर ढक्कन से काट लें। ढक्कन को उठाते टाइम अगर ढक्कन से रोटी चिपक रही है तो ढक्कन के किनारे में थोड़ा तेल लगाकर रोटी को काटें। इसी तरह से आप फटाफट सारी रोटी को बना लें। चावल की रोटी को आप सब्ज़ी, चिकन, गोश्त या फिर अचार के साथ खा सकती हैं। सभी चीज़ के साथ ये बहुत ही अच्छी लगती है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Okay, bye.